हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं HARIYANA tet यानी कि एसटेट का जो फॉर्म आया हुआ है उसका exam पैटर्न क्या है और क्या-क्या किस तरीके से एग्ज़ाम उसका कराया जाएगा, ठीक है। और साथ ही tgt maths के लिए हम उसका syllabus देखने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। साथ ही आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखिए, सबसे पहले मैं आपको एग्ज़ाम स्ट्रक्चर बता देता हूँ क्या-क्या इसका होने वाला है। देखिए, यहाँ पे तीन लेवल पे एग्ज़ाम होते हैं। पहला लेवल होता है वो प्राइमरी के लिए होता है एक से पाँच तक। दूसरा लेवल आपका टीजीटी का होता है छः से आठ तक, और उसके बाद तीसरा जो लेवल होता है वो आपका पीजीटी का होता है, ठीक है, एबव वाले के लिए। तो यहाँ पे अगर बात करें लेवल वन में पीआरटी के लिए क्या स्ट्रक्चर रहने वाला है। देखिए, टोटल जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं वो वन फिफ्टी है, यानी कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आएँगे। और आपका ये जो, इसका जो टाइम होगा, ठीक है, इसमें क्या है मैं आपको पहले इसका बता देता हूँ स्ट्रक्चर क्या है। तो प्राइमरी में आपके यहाँ पे आप देखेंगे तो टोटल पाँच चीज़ें आपकी आने वाली हैं, तीस तीस क्वेश्चंस आएँगे। पहला आपका सीडीपी है, जैसे सी टेट में आता है, ठीक है, तीस क्वेश्चन आएँगे तीस नंबर के। उसके बाद आपकी दो लैंग्वेज आएगी, एक हिंदी है पंद्रह क्वेश्चन और पंद्रह क्वेश्चन आपका इंग्लिश, तो तीस नंबर ये हो गए लैंग्वेज से तीस नंबर। उसके बाद आपका जीएस है, जीएस में आपके रीजनिंग दस क्वेश्चन आएगा, जो आपका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड होता है उससे दस क्वेश्चन आएँगे, और दस क्वेश्चन आपका हरियाणा जीके और जनरल अवेयरनेस जो होता है उसको मिला करके आएँगे। तो टोटल आपके तीस क्वेश्चन ये बन गए। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, तीस क्वेश्चन आपके मैथमेटिक्स से आएँगे, ये पीआरटी के लिए है, और फिर तीस क्वेश्चन जो है आपके इन्वायरमेंटल स्टडीज़ से आएँगे, ठीक है, इन्वायरमेंट स्टडीज़ से आएँगे, जो आपका ईवीएस चलता है उससे आएँगे। तो ये आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन का होगा। इसमें एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि इसमें जो है कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। डेढ़ सौ क्वेश्चन है और आपको ढाई घंटे का टाइम मिलेगा, ठीक है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग इसमें नहीं है। सेम अब हम चलते हैं यहाँ पे <clears throat> बात करें अगर क्वालिफाइंग मार्क्स, मतलब आप कितना मार्क्स लाओगे तो आप क्वालिफाइंग माने जाओगे। देखिए, फॉर कैटेगरी एक्सेप्ट एससी और जो आपके डिफरेंटली एबल्ड या फिजिकल चैलेंज्ड लोग होते हैं उनके लिए जो है सिक्सटी, मतलब सबके लिए सिक्सटी परसेंट है, केवल एससी, एससी को छोड़ करके और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड होते हैं उनको छोड़ करके। फॉर शेड्यूल कास्ट, ठीक है, यानी कि जो शेड्यूल कास्ट है एंड जो आपके फिजिकल हैंडीकैप्ड होते हैं और जो हरियाणा के हैं उनके लिए fifty five percent qualifying mark है। और शेड्यूल कास्ट और जो फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं दूसरे स्टेट के हैं ये सब, उनका भी क्वालिफाइंग मार्क कितना है, सिक्सटी परसेंट। तो सिक्सटी परसेंट अगर आप डेढ़ सौ का निकालेंगे, वन फिफ्टी का सिक्सटी परसेंट, तो वो नब्बे मार्क्स आता है, ठीक है। यानी कि अगर आप हरियाणा के बाहर के हैं तो आपको नब्बे पर नब्बे नंबर लाने हैं, आप कोई भी कैटेगरी से हों। अगर आप हरियाणा के हैं और एससी के हैं या फिजिकल हैंडीकैप्ड हैं तो आपको पचपन परसेंट यानी कि बयासी नंबर लाने हैं, तो आप पास माने जाएँगे। नेगेटिव मार्किंग यहाँ पे नहीं है। लेवल टू की बात करें, टीजीटी के लिए क्या पैटर्न रहने वाला एग्जाम का, तो यहाँ पे भी आपका डेढ़ सौ क्वेश्चन आएँगे टोटल, और तीस क्वेश्चन आपका सीडीपी से होगा, पंद्रह क्वेश्चन इंग्लिश लैंग्वेज से, पंद्रह क्वेश्चन हिंदी लैंग्वेज से, तो तीस क्वेश्चन ये हो गया, तीस तीस साठ हो गए। और तीस नंबर के आपकी जनरल स्टडी से यानी कि क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, रीजनिंग और हरियाणा जीके और जनरल अवेयरनेस, इनसे मिलके आपके तीस क्वेश्चन आने हैं। तो ये नब्बे हो गए, बचे साठ। साठ में आपका जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, जैसे आप मैथ से हो तो मैथ आएगा, एसएसटी से हो तो एसएसटी आएगा, साइंस से हो तो साइंस आएगा। साठ क्वेश्चन टोटल उससे आएंगे, साथ के उसमें, उसमें उसकी पेडागॉजी भी आती है, ठीक है। तो ये एग्ज़ाम का स्ट्रक्चर रहने वाला है। हाँ, क्वालिफाइंग मार्क्स मैंने आपको बता दिए क्या क्या रहेंगे। लेवल थ्री की बात करते हैं पी जी, पी जी टी के लिए, तो आपका सी डी पी रहेगा तीस क्वेश्चन, लैंग्वेज सेम हुई पंद्रह हिंदी पंद्रह इंग्लिश, तीस क्वेश्चन ही हो गए। तीस आपका जनरल स्टडी से सेम नब्बे क्वेश्चन हो गए। और जो आपका साठ क्वेश्चन है वो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, आप जो सब्जेक्ट चूज़ करते हो टीजीटी के लिए या पीजीटी के लिए उस सब्जेक्ट से रहते हैं, ठीक है। तो ये एग्जाम स्ट्रक्चर है, बहुत बेसिक सा है, ठीक है। और मेन चीज़ यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग नहीं है और डेढ़ सौ क्वेश्चन आपको यहाँ पे मिलने वाले हैं, ठीक। अगर हम एग्ज़ाम के टाइम की बात कर लेते हैं तो टोटल आपका जो टाइम है वो डेढ़ सौ मिनट का रहने वाला है, यानी कि आ, क्या है, ढाई घंटे का पेपर है, डेढ़ सौ मिनट, डेढ़ सौ क्वेश्चन पर मिनट एक क्वेश्चन, सॉरी पर क्वेश्चन आपको एक मिनट में करना है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसका स्ट्रक्चर है आप देख सकते हैं। और भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और tgt maths की प्रिपरेशन के लिए मैं आपको यहाँ पे कुछ इस चैनल पे कुछ कंटेंट देने वाला हूँ, तो जिनका भी tgt maths है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching.